Hello friends, welcome to all of you. G1 education में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। और आज इस वीडियो के अंदर अपन डिस्कस करेंगे, इस सेशन के अंदर अपन डिस्कस करेंगे काफ़ी बड़ी इंफॉर्मेशन के बारे में, जैसा कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको बता दिया था, अपडेट कर दिया था कि राजस्थान CHO के रिगार्डेड काफ़ी बड़ी अपडेट आ चुकी है आपकी ऑफिशियली वेबसाइट पर। यानी कि जो राजस्थान CHO के कैंडिडेट थे जिनका bpcchn हो रखा था और जिनका bpcchn अभी हुआ है, उन सब की रिगार्डेड एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। उनकी पोस्टिंग यानी finally joining health and wellness centre पर होने वाली है, उसके रिगार्डेड वेब लिंक जारी हो चुका है आपकी ऑफिशियली वेबसाइट पर, यानी लिंक जारी हो चुका है। और अब उन कैंडिडेट को यानी उन सभी CHO अधिकारियों को अपनी चॉइस फिलअप करनी है कि उनको ज्वाइनिंग कहां पर लेनी है, किस डिस्ट्रिक्ट के अंदर लेनी है, उसके रिगार्डेड आपका लिंक है जारी हो चुका है ऑफिशियली अपडेट पर। अब उसके अंदर कैसे आपको डिटेल्स फिलअप करनी है, कैसे चॉइस फिलअप करनी है, क्या डेट रहने वाली है, क्या टाइमिंग रहने वाला है और कहां पर किस तरीके से आपको पूरी प्रोसेस में इस सेशन के अंदर, इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो कंप्लीटली जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको मिलेगी कि जो ऑफिशियली अपडेट हुआ है उसके अंदर लिंक जो है उस लिंक में कैसे तो आपको आगे की डिटेल्स भरनी है, किसके लिए क्या डिटेल्स है, क्या क्या डाटाज उसके अंदर मांगेगा, क्या क्या डाटाज आपको फिलअप करना है और कौन सा डाटा क्या डालना है, सारा कुछ मैं इस सेशन के अंदर, इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो कंप्लीटली वॉच कीजिएगा, कंप्लीटली वीडियो को लीजिएगा, पूरी जानकारी मैं दूंगा, ए टू जेड सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। चाहे वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो सकता है लेकिन सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। बिल्कुल सारी स्टेप मैं आपको बताऊंगा, एक भी स्टेप आपको छोड़नी नहीं है, स्किप नहीं करनी है, अदरवाइज आपको दोबारा से देखना पड़ सकता है, इसलिए सारी जानकारी मैं दूंगा। तो चलिएगा मैं सेशन को स्टार्ट करता हूं और आपके सामने आप देख पा रहे होंगे एनएचएम की जो ऑफिशियल वेबसाइट है Raj Swasthya dot N I C dot in, कोई भी ब्राउजर ओपन करके आप डालते हैं Raj Swasthya dot N I C dot in, जैसे आप डालते हैं तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होता है और नया पेज ओपन होने के बाद वहां पर होम पेज पर यानी मेन पेज पर जाने के लिए क्लिक करवा करवाता है। वहां पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने जो इंटरफेस आप देख पा रहे होंगे वो इंटरफेस आपके सामने आ जाता है और यहां पर आपके पोस्टिंग से रिगार्डेड वेब लिंक जारी हो चुका है, आप देख सकते हैं CHO यहाँ पर एज it is आप सब कुछ देख सकते हैं, सब कुछ मैं प्रूफ के साथ आपको बताने वाला हूं, तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, सारी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं यहां पर इस वीडियो के अंदर। देख लीजिएगा इस ऑफिशियल पेज के अंदर यहां पर साफ लिखा हुआ है CHO और फर्स्ट लिंक यहां पर जनरेट हो रखा है। देखिएगा जिला आवंटन के लिए विकल्प पत्र भरने पर, हाँ सॉरी विकल्प पत्र भरने का ऑनलाइन वेब लिंक यहाँ पर आपका है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते, जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करते हैं, आपके सामने एक पेज ओपन होता है। अब पेज ओपन कैसा होता है देखिएगा, मैं बता देता हूं आपको। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा, जहां पर आपको पूरी डिटेल्स फिलअप करनी होगी। यानी यहां पर जो ऑप्शन आपको मिलेगा, यहां पर दो ऑप्शन आपको मिलेंगे। ऊपर आपका रोल नंबर फिलअप करवाएगा, नीचे आपका मोबाइल नंबर फिलअप करवाएगा जो कि आपके फॉर्म के साथ रजिस्टर्ड था, क्योंकि उस पर क्या आएगी, ओटीपी आएगी। नीचे ऑप्शन दे रखा है ओटीपी जनरेट आपको करना होगा। ओटीपी जनरेट करने के बाद जो ओटीपी आपके पास मिलेगा, जैसे ही आप आगे नीचे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, लॉगिन लिखा हुआ है फॉर लॉगिन क्लिक here, जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होता है। वहां पर आपको जो भी ओटीपी जनरेट की आपने वो डालनी होती है। तो पूरी प्रोसेस मैं बताऊंगा, थोड़ा सस्पेंस के साथ बने रहेगा और कंप्लीटली वीडियो को वॉच कीजिएगा, कंप्लीटली जानकारी मैं देने वाला हूं। चलेगा, वापस से मैं होम पेज पर जा रहा हूं। वहां पर अदर लिंक की बात अपन करें, देखिए पहला लिंक मैंने आपको बता दिया, पहला लिंक यहां पर दिया हुआ है कि वेब लिंक के रिगार्डेड, तो यहां पर आपका वेब लिंक वाला पेज ओपन होगा। नेक्स्ट ऑप्शन यहां पर है, नेक्स्ट लिंक यहां पर है, ये आपका एक पीडीएफ यहां पर अपलोड किया हुआ है। इस पीडीएफ के अंदर आपको जानकारी दी हुई है जो वैकेंसी है, जो वैकेंसी है उसके रिगार्डेड जानकारी दी हुई है। यानी आपकी जो CHO वैकेंसी थी 2020 के अंतर्गत जो भी नियुक्ति पत्र था, आवंटन था, विकल्प पत्र था, उसके रिगार्डेड जानकारी है। इस पीडीएफ को भी एक बार से अपन देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या दिया हुआ है, फिर आगे अपन प्रोसेस की बात करेंगे। चलिएगा, इस पीडीएफ के अंदर आपको साफ यहां पर मेंशन किया हुआ है, आप देख सकते हैं। जस्ट सब कुछ आपका ऑफिशियली पेज है, सब कुछ ऑफिशियली पेज है, बिल्कुल यहां पर लिखा हुआ है। देखिएगा ये आपकी विज्ञप्ति है यानी नोटिफिकेशन है, रिक्रूटमेंट है। यहां पर लिखा हुआ है संविदा CHO भर्ती 2020 के लिए आवेदन सितंबर में 2020 को, यानी सितंबर 2020 में इसके आवेदन लिए गए थे। उसके बाद इसका स्क्रीनिंग एग्जाम हुआ था आपका नवंबर 2020 में कराया गया था, 2020 में कराया गया था। और उसके बाद इसके रिगार्डेड डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाए गए थे और यहां पर 8 मई 2021 को चयन सूची जारी कर दी गई थी। उसके बाद इन CHO को चयन सूची जारी करने के बाद कहां पर लगा दिया गया था, कोविड प्रबंधन में लगा दिया गया था। उसके बाद यहां पर जिन कैंडिडेट का सीसीएच हो रखा था पहले, यानी जिन्होंने ब्रिज कोर्स कर रखा था उनको कार्य व्यवस्था के लिए लगा दिया गया था, और जिनका नहीं हो रखा था उनको आरएचएस यूनिवर्सिटी के द्वारा bpcchn के रिगार्डेड एडमिशन दे दिया गया था। यहां पर नेक्स्ट दो पैराग्राफ आप देख सकते हैं, पूरा आप पढ़ सकते हैं। आपको पीडीएफ मैंने ऑलरेडी टेलीग्राम चैनल पर अवेलेबल करवा दी है, या ऑफिशियली वेबसाइट पर आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मैं मोटा मोटा बता रहा हूं, जो मेन पॉइंट आपको याद रखने वो बता रहा हूं, ठीक है। तो ये वैकेंसी की जानकारी आपको मिल गई। उसके बाद जिन कैंडिडेट का सीसीएच हो रखा था उनको कहां पर रख दिया गया था, कार्य व्यवस्था संभालने के लिए, यानी जो health and wellness centre sub centre थे वहां पर उनको पोस्टेड कर दिया गया था। और जिनका नहीं हो रहा था सीसीएच यानी ब्रिज कोर्स नहीं हो रहा था उनको RHS Rajasthan university of health science के थ्रू ब्रिज कोर्स करवाया गया था, जिसका रिजल्ट आपका कब आ गया, ये जो लास्ट टेन मार्च है, दस मार्च जो निकली है उसको रिजल्ट आ चुका है और वो उत्तीर्ण हो चुके हैं। यानी जिन कैंडिडेट ने पहले किया था उनको तो कार्य व्यवस्था संभालने के लिए हेल्थ एंड वेलनेस अलॉट कर दिए थे और जिनका नहीं हो रखा था उनको आरएचएस के थ्रू bpcchn करवाया गया था, CHO Bridge Course करवाया गया था, जिसका रिजल्ट आ चुका है। यानी सभी कैंडिडेट यहां पर ब्रिज कोर्स कर चुके हैं। और यहां पर ध्यान बात, ध्यान रखने वाली बात यह है, जिन कैंडिडेट ने अभी ब्रिज कोर्स किया हुआ उनको तो चॉइस भरना ही भरना है। ये चॉइस उनको भी भरना है जिन्होंने पहले चॉइस भर के हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर ड्यूटी ले ली थी। यानी जिन्होंने पहले चॉइस भरने के बाद उनको कार्य व्यवस्था संभालने के लिए, कार्य व्यवस्था करने के लिए ज्वाइनिंग दे दी गई थी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर, उनको भी चॉइस भरनी है, क्योंकि जब इनको ज्वाइनिंग दी थी तब भी यही लेटर और इसी तरीके का लेटर आया था, उसके अंदर मेंशन किया गया था कि आपकी जो अभी ज्वाइनिंग दी गई है, पोस्टिंग दी गई है, वो एक टेम्परेरी बेसिस पर दी गई है। आपकी ज्वाइनिंग जब जो बाकी कैंडिडेट सीसीएस करके आ जाएंगे यानी ब्रिज कोर्स करके आ जाएंगे तो उसके बाद एक बार फिर से चॉइस आपको भरवाई जाएगी और उन्हीं के साथ आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। तो ध्यान रहे, जिन कैंडिडेट ने पहले से ट्रेनिंग कर रखी थी, सीसीएच कोर्स कर रखा था, उनको भी ये लिंक के अंदर अपनी चॉइस भरनी है। ध्यान रहे, कोई कंफ्यूजन में नहीं रहेगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खाली है, वहां पर आप कमेंट कर दीजिएगा, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। देखिएगा यहां पर इनको ज्वाइनिंग देने के बाद यहां देखिएगा आपको फिलअप कब करना है। देखिएगा ये जो लिंक है आपका, ये जो लिंक है वो एक्टिवेट होगा आपका तेईस तीन दो हजार बाईस को बारह बजे, यानी रात बारह बजे। ये आज, आज रात बारह बजे आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और आज रात बारह बजे के बाद आप अपनी चॉइस फिलअप कर सकते हैं। कब तक रहेगा जी ये? पच्चीस तीन दो हजार बाईस को आठ एएम तक रहेगा, एट एएम तक रहेगा, यानी सुबह आठ बजे तक ये लिंक आपका एक्टिवेट रहेगा, उसके बाद ये डीएक्टिवेट हो जाएगा। याद रखिएगा, हाईलाइट किया है मैंने, पॉइंट हाईलाइट किया है, डेट आपको याद रखनी है। आज रात बारह बजे लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और पच्चीस तीन दो हजार बाईस सुबह आठ बजे आपका लिंक है डीएक्टिवेट हो जाएगा, यानी तेईस तीन दो हजार बाईस से लेकर, यानी आज रात बारह बजे से लेकर लिंक एक्टिवेट रहेगा। पच्चीस तीन दो हजार बाईस, पच्चीस मार्च दो हजार बाईस सुबह आठ बजे तक आपका लिंक एक्टिवेट रहेगा। इस बीच आपको अपनी चॉइस भरनी है, क्या भरनी है, कैसे भरनी है, पूरी जानकारी मैं आगे दूंगा। आगे देखिएगा यहां पर मेंशन किया हुआ है प्राथमिकता यानी प्रायोरिटी के आधार पर समय अंकित समय आवेदन पत्र में अंकित मोबाइल नंबर और रजिस्टर्ड ईमेल में ओटीपी के आधार पर पासवर्ड जनरेट आपको करने होंगे और चौंतीस ज़िले को यहाँ पर प्राथमिकता देनी होगी। देखिए, सिंपल सी बात यहाँ पर कही गई है कि जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर आपके हैं या जीमेल आईडी है, इसमें काफ़ी सारों को प्रॉब्लम आ सकती है क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका मोबाइल नंबर या तो सिम उन्होंने चेंज कर लिया या मोबाइल नंबर ही बंद कर दिया गया है या जीमेल आईडी भूल गए तो ऐसी प्रॉब्लम आएगी, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका मोबाइल नंबर चालू नहीं है तो आपके मेल के अंदर भी ओटीपी आ जाता है। और अगर उसमें भी नहीं आता है तो अपने मोबाइल नंबर को एक्टिवेट करवा लीजिएगा, चालू करवा लीजिएगा, क्योंकि ओटीपी के बिना आपका काम नहीं होगा और वेब लिंक के अंदर आपको काफ़ी कम टाइमिंग है तो देरी नहीं करना है। तो ध्यान रखना है, ये पॉइंट आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। चलेगा, इस पेज से रिगार्डेड आपकी सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट कर सकते हैं या इंस्टाग्राम आईडी मैंने मेंशन कर रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से मुझसे डायरेक्टली क्वेश्चन कर सकते हैं कि हमें ये प्रॉब्लम आ रही है। चलेगा, आगे बढ़ते हैं अपन नेक्स्ट, वापस से मैं होम पेज पर आ गया हूँ और नेक्स्ट पीडीएफ की अपन बात करते हैं। नेक्स्ट लिंक यहाँ पर डाला हुआ है, पहला लिंक अपन ने देख लिया, दूसरा लिंक अपन ने देख लिया, थर्ड लिंक यहाँ पर दिया हुआ है, इसको अपन देखते हैं। इसके अंदर भी आपको एक पीडीएफ अवेलेबल करवाई गई है जिसके अंदर आपको दिशा निर्देशन यानी इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं कि कैसे आपको आगे काम करना होगा। चलिएगा, यहाँ पर ये मैंने जैसे ही लिंक पर क्लिक किया ये पीडीएफ जारी हो जाता है, पीडीएफ डाउनलोड हो जाता है और इसमें आप देखिएगा क्या जानकारी दे रखी है। दे रखी है यहाँ पर CHO भर्ती 2020 के अंतर्गत नियुक्ति हेतु जिला आवंटन के लिए विकल्प पत्र भरने के लिए दिशा निर्देश, क्या क्या जानकारी आपको पहले देनी लेनी होगी जब आप चॉइस भरते, यानी चॉइस भरने से पहले यह सारी जानकारी आपको समझ में आनी चाहिए, तभी जाकर चॉइस आपको सही से भरना पड़ेगा, यानी सही से भर पाएँगे। चलेगा, बात करते हैं कि क्या-क्या जानकारी, क्या-क्या इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करने होंगे। पहला ऑप्शन यहां पर देखिएगा, पहला क्वेश्चन सॉरी पहला नंबर यहां पर दिया हुआ है, देखिएगा संविदा CHO भर्ती 2020 के अंतर्गत नियुक्ति हेतु जिला आवंटन के लिए अभ्यर्थी विभागीय वेबसाइट पर दिए गए वेब लिंक पर अपना रोल नंबर और आवेदन पत्र में अंकित मोबाइल नंबर की सहायता से लॉगिन करेंगे। सबसे पहला पॉइंट ये मेंशन किया हुआ है कि जो भी कैंडिडेट है, जो भी वेग, जो भी कैंडिडेट है जो कि सक्सेसफुली ट्रेनिंग कर चुके हैं, उन कैंडिडेट को पोस्टिंग के लिए अपने वेब लिंक, वेब लिंक के अंदर अपनी चॉइस फिलअप करनी होगी। और चॉइस फिलअप करने के लिए आपको वेब लिंक को क्या करना होगा, सबसे पहला काम करना होगा सर लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन सर कैसे करेंगे, लॉगिन कुछ नहीं करना है, जैसे ही वेब लिंक पर आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपको एक इंटरफेस निकल कर आएगा आपके सामने। अभी जानकारी दूँगा उसके बारे में भी, अगर अभी केवल इंस्ट्रक्शन अपन देख रहे हैं। तो वहां पर लॉगिन करेंगे आप, दो डिटेल्स वहां पर डालेंगे। पहला तो आप रोल नंबर डालेंगे जो आपके फाइनली रोल नंबर थे, जिस रोल नंबर से आपने एग्जाम दिया था, कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया था, bpcchn वाला रोल नंबर आपको नहीं लिखना है, ट्रेनिंग वाला रोल नंबर आपको नहीं लिखना है। कौन सा रोल नंबर लिखना है? जिससे आपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया था और जिस रोल नंबर को अभी तक आप देखते आ रहे हैं एग्जाम से लेकर अभी तक जो फाइनली आपका एडमिट कार्ड था उसके अंदर जो रोल नंबर थे वो मेंशन करने हैं, वो आपको फिल करने हैं। उसके बाद उसके बाद अपने मोबाइल नंबर फिलअप करने, जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, जिस मोबाइल नंबर से आपने फॉर्म फिल किया था और जिस मोबाइल से अभी तक का काम आपने किया है वो मोबाइल नंबर फिल करेंगे। उसके बाद आप जनरेट ओटीपी कर देंगे। जनरेट ओटीपी करने के बाद आपको लॉगिन कर देना है। क्या कर देना है? लॉगिन कर देना है। अब जैसे ही आप जनरेट ओटीपी करेंगे तो सेकंड पॉइंट यहां पर मेंशन है, रोल नंबर भरने के बाद आप जो मोबाइल नंबर भरेंगे और ईमेल भरेंगे, ईमेल भरने का ऑप्शन हालांकि आपके पास नहीं है, लेकिन जो पहले से आपने भर रखा है, जो भी रजिस्टर्ड है, उस पर आपके पास क्या जाएगा सर? ओटीपी जाएगा। तो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और आपके मेल पर आपको ओटीपी मिलेगा, उस ओटीपी के जरिए आगे की प्रोसेस आपको करनी होगी। चलिएगा आगे बात करते हैं अपन थर्ड पॉइंट पर। थर्ड पॉइंट के अंदर क्या मेंशन है देखिएगा, सारी जानकारी आपको अच्छे से लेनी है तभी आपको चॉइस भरनी है, अदरवाइज गलती हो सकती है। और गलती नहीं करनी है क्योंकि आपके पास केवल एक चांस है, पहले ही चांस में आपको सही से भरना है, अदरवाइज आपको उल्टा सुल्टा या गलत डिस्ट्रिक्ट मिल सकता है, इसलिए जल्दीबाजी नहीं करना है। बिल्कुल आपके पास अभी टाइमिंग है और इसीलिए मैं पूरी जानकारी आपको एक साथ दे रहा हूं। चलेगा, नेक्स्ट पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, थर्ड पॉइंट यहां पर आपको जो भी अभ्या जो भी आपका ओटीपी आएगा उस ओटीपी के जनरेट होने के बाद आप आगे की प्रोसेस करेंगे। फोर्थ पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, पासवर्ड जनरेट होने के बाद, ठीक है, यानी कि ओटीपी जैसे आप फिलअप कर देंगे तो वहां पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको पासवर्ड जनरेट करने के लिए। पासवर्ड आपको अपने हिसाब से पासवर्ड डालना है और उसको कंफर्म पासवर्ड डालना है। उसके बाद आपके पासवर्ड भी वहां से जनरेट हो जाएंगे। पासवर्ड जनरेट होने के बाद आगे की स्क्रीन आपके सामने आएगी। आगे की स्क्रीन में क्या-क्या ऑप्शन होगा वो आगे अपन देखते हैं। यानी आगे आपको पर्सनल आपकी डिटेल्स मांगी जाएगी, आपकी डिटेल्स के साथ पूरी डिटेल्स आपकी पर्सनल डिटेल मांग ली जाएगी। आगे बात करेंगे कि क्या-क्या डिटेल्स मांगी जाएगी। फिफ्थ पॉइंट में आपको अगर आप दिव्यांग हैं, विधवा हैं या परित्यक्ता हैं या पति पत्नी प्रकरण में हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको ऑप्शन मांगा जाएगा। उस ऑप्शन को आपको फिलअप करना है, उसके अकॉर्डिंग उसकी आईडी यहाँ पर डालनी है। यानी स्पेशली जो गर्ल्स हैं यानी फीमेल कैंडिडेट है उसके लिए काफी बड़ा फायदा यहाँ पर होने वाला है, काफी बड़ा फायदा यहाँ पर होने वाला है। क्यों होने वाला है? क्योंकि जो भी गर्ल्स जो मैरिड हैं और जिनका हस्बैंड अभी कहीं एम्प्लॉयमेंट सॉरी एम्प्लॉय है तो उसकी पर्सनल डिटेल यानी उसकी डिटेल्स भी यहाँ पर मांगी जाएगी, ताकि उस लेडी को, उस फीमेल को उसी के हस्बैंड की जो डिपार्टमेंट है या जहां पर उसकी ज्वाइनिंग है, जहां पर वो एम्प्लॉय है, वहीं पर उसको ज्वाइनिंग दी जाए। काफी अच्छी बात है ये कि उसको बेनिफिट होगा। चलिए आगे बात करते हैं सिक्स पॉइंट, सिक्स पॉइंट पर। सिक्स पॉइंट में लिखा हुआ है सभी अभ्यर्थी पोर्टल पर सभी 34 जिलों को, यानी 34 जिलों को अपनी प्राथमिकता के हिसाब से क्या करेंगे सर, अंकित करेंगे। सर यहां से आपके माइंड में एक डाउट आ सकता है कि सर हमें क्या सभी जिले भरने हैं? हाँ बिल्कुल सभी जिले भरने हैं। आपको इंफॉर्मेशन मिली थी अभी तक कि सर हमें तीन जिले सबमिट करने हैं, प्रायोरिटी बेस पे तीन जिले हमें भरने हैं, लेकिन ऐसा नहीं है आपको पूरे चौंतीस के चौंतीस जिले भरने होंगे। प्रायोरिटी बेस पर भरना है आपको, प्राथमिकता देते हुए पहला चॉइस आपका होम डिस्ट्रिक्ट डाल सकते हैं, उसके बाद जो आप लेना चाहते हैं वो डाल सकते हैं, उसके बाद यानी प्रायोरिटी सेट करते हुए आपको पूरे चौंतीस के चौंतीस डिस्ट्रिक्ट, पूरे चौंतीस के चौंतीस जिले यहां पर सबमिट करने होंगे। और जब आप यहां पर भर देते हैं तो उसके बाद आगे जाकर फॉर्म को क्या करते हैं, चौंतीस जिलों को प्राथमिकता अंकित करने के बाद आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे और सबमिट करने के बाद उसका प्रिंट आउट आप निकाल लेंगे। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपका ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी और उसके बाद आपको वेट करना है एक से दो दिन, तीन दिन है। उसके बाद वैसे ज्यादा वेट आपको करवाया नहीं जाएगा, हालांकि जो लास्ट डेट है वेब लिंक की उसके एक दिन बाद ही आपकी अलॉटमेंट लिस्ट जारी होने की संभावना है, तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस ध्यान से आपको अपनी चॉइस भरनी है। और मैं बता दूं आपको कि आपको चॉइस में से फर्स्ट और सेकंड प्रायोरिटी मिलने के चांसेस है 99%, बाकी चांसेस कम है 99%, क्योंकि सभी हेल्थ एंड वेलनेस अभी खाली हैं, क्योंकि ये फर्स्ट वैकेंसी आपकी होने वाली है। तो यहां तक आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। अब अपन बात करते हैं कि वेब लिंक के अंदर क्या-क्या प्रोसेस होने वाली। ये तो अपन ने इंस्ट्रक्शन की बात की और इंस्ट्रक्शन आई होप आपको समझ में आ गए होंगे सारे इंस्ट्रक्शन। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, आपको सारा काम बिल्कुल ध्यान से करना है, आपको सारा काम बिल्कुल ध्यान से करना है, क्योंकि एक बार अगर आपने सबमिट कर दिया है वेब लिंक तो दोबारा से आप उसमें किसी भी टाइप का कोई एडिटिंग नहीं कर पाएंगे, कुछ भी चेंज नहीं कर पाएंगे। इसीलिए जो भी करना है सोच समझ के करना है और सोच समझने के साथ पहले समझ लेना है, पहले चेकआउट कर लेना है, उसी के बाद सबमिट करना है। अदरवाइज एक बार सबमिट होने के बाद वेब लिंक दोबारा से आपके लिए ओपन नहीं होगा। ये प्रॉब्लम पहले भी आई थी, इसलिए मैं फोकस कर रहा हूं आपको बताने की। चलेगा, अब बात करते हैं, अब बात करते हैं कि वेब लिंक में क्या-क्या हमें भरना होगा। तो मैं वापस से आ जाता हूं ऑफिशियली वेबसाइट पर, और ऑफिशियली वेबसाइट पर आने के बाद यहां पर सबसे पी-, सबसे नीचे वाला ऑप्शन देखिएगा। पहला लिंक हमने देख लिया, दूसरा लिंक हमने देख लिया, तीसरा लिंक हमने देख लिया और फोर्थ लिंक यहां पर लिखा हुआ है guideline to fill online option for the contractual CHO community health officer recruitment 2020। यानी जो ऑनलाइन ऑप्शन आप भरेंगे, डिस्ट्रिक्ट चॉइस आप भरेंगे, उसके रिगार्डेड क्या-क्या गाइडलाइन आपको फॉलो करनी होगी। उम्मीद है अभी तक की सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। तो सभी से कहना चाहूंगा कि इस सेशन को, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है।
ताकि सभी CHO तक ये पहुंच जाए, सभी CHO अपनी जो डिस्ट्रिक्ट चॉइस है वो अच्छे से तरीके से, सही तरीके से भर सके, बिल्कुल किसी को भी प्रॉब्लम है ना, इसलिए सब तक पहुंचा दीजिएगा, लाइक शेयर कर दीजिएगा। और जो भी पहली बार विजिट कर रहा है चैनल पर, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके से अपडेट और इस तर, इसी तरीके से कंप्लीट जानकारी आपको यहाँ पर अवेलेबल होती रहती है। चलेगा, आप बात कर लेते हैं फाइनली गाइडलाइन की। और गाइडलाइन जैसे ही मैं इस लिंक पर आपको क्लिक करता हूं, जैसे ही आपकी गाइडलाइन ओपन हो जाती है और इस तरीके से इंटरफेस आपके सामने निकल कर आता है। Guideline to fill the online option for online option form for the contractual CHO recruitment 2020। इसको भरने के लिए आपके सामने एक नया पीडीएफ ओपन हो गया है, देखिएगा ये लिंक है, इस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप वेब लिंक पर जा सकते हैं या फिर ऑफिशियली वेबसाइट पर आपको वेब लिंक मिल जाएगा, तो इस लिंक पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। सभी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा, आप डायरेक्टली जा सकते हैं, या फिर raj swasthya dot N I C dot in पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऑफिशियली पेज ओपन हो जाता है और ऑफिशियली पेज ओपन होने के बाद आपकी सारी डिटेल्स आपके सामने आ जाती है। चलेगा, ये लिंक आपके सामने है। अब देखिएगा, जैसे ही वेब लिंक पर आप क्लिक करते हैं तो same as it is option, same as it as it is screen आपके सामने आती है, होम पेज आपके सामने आता है, जिसके अंदर आपको इसी तरीके का सेम पेज देखने को मिलेगा। और सेम पेज देखने को मिलेगा तो सबसे पहले देखिएगा यहां पर मेंशन किया हुआ है CHO भर्ती 2020 के अंतर्गत नियुक्ति हेतु जिला आवंटन के लिए विकल्प पत्र प्राप्त करने का पोर्टल ये है। और सामुदायिक स्वास्थ्य अधिकारी 2020 के लिए ये आपकी डिटेल्स यहाँ पर सबमिट करनी है, यानी आप डिस्ट्रिक्ट चॉइस भर रहे हैं तो सबसे पहले ऑप्शन आपके सामने यही खुलेगा। और इस ऑप्शन को खुलने के बाद आपको क्या करना है, जो पहला ऑप्शन यहाँ पर दिया हुआ है उसके अंदर आपको रोल नंबर मेंशन करने हैं जी। क्या sir? Sir roll number mention करने, आपके रोल नंबर जो कि आपके शुरू से लेकर अभी तक आए हुए हैं, यानी जिस रोल नंबर से आपने अपना कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया है वो रोल नंबर यहाँ पर डालने। मैं बिल्कुल सब कुछ शांति से, बिल्कुल सब कुछ आसानी से बता रहा हूँ, बिल्कुल जब सब कुछ सही तरीके से बता रहा हूँ, बस आपको थोड़ा सा समझना है, उसके बाद ही आपको वेब लिंक में अपना ऑप्शन सबमिट करना है, अपना डिस्ट्रिक्ट सबमिट करना है, अदरवाइज गलती हो सकती है। ठीक है, तो ये रोल नंबर आप भरेंगे यहाँ पर। उसके बाद नीचे वाले ऑप्शन में आपको मोबाइल नंबर डालना है जी, मोबाइल नंबर आपको डालना है। और मोबाइल नंबर कौन सा डालना है, जो मोबाइल नंबर आपने रजिस्टर्ड किया था, यानी जिस मोबाइल नंबर से अभी तक आपने काम किया है इस CHO vacancy के रिगार्डेड, यानी फॉर्म भरने से लेकर अभी तक जो भी प्रोसेस हुई है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से रिगार्डेड सारी, जिसमें आपने जो भी मोबाइल नंबर डाला था वो मोबाइल नंबर यहां पर डालना है। और यहां पर डालने के बाद नीचे जो ऑप्शन दे रखा है ऑपरेट जन सॉरी जनरेट ओटीपी, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे। जनरेट ओटीपी पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में, जिस मोबाइल, जो मोबाइल आपका रजिस्टर्ड हो रखा है, यानी जो नंबर आपका रजिस्टर्ड है, उस नंबर पर आपका ओटीपी जाता है। उसके अलावा आपका जो जीमेल आईडी जो इससे जुड़ा हुआ है आपके इस फॉर्म से, यानी आपकी डिटेल से जुड़ा हुआ है, आपके इस CHO vacancy के अंदर रजिस्टर्ड है, उस मेल पर भी आपका ओटीपी जाता है। यानी दोनों जगह आपका क्या जाएगा सर, ओटीपी जाएगा। एक तो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, एक आपकी रजिस्टर्ड जीमेल आईडी पर आपका ओटीपी जाएगा। दोनों जगह से आप अपना ओटीपी कलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर फॉर लॉगिन क्लिक here. जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन होता है और नया इंटरफेस ओपन होने के बाद यहाँ पर आपसे मांगेगा जो डिटेल आपने फिल किया है। चलेगा, क्या मांगेगा वापस से आपको यहाँ पर क्या डालना है देखिएगा। जनरेट ओटीपी जनरेट करने के बाद आपसे एक नया पेज ओपन हो जाता है। नया पेज ओपन होने के बाद देखिएगा यहाँ पर डिटेल आपके सामने आ जाती है। यहाँ पर आपके रोल नंबर आ जाते हैं आपके सामने। रोल नंबर के बाद यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर आ जाते हैं जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है। अगर नहीं आते हैं तो आप फिलअप कर सकते हैं। वैसे यहाँ पर ये डिटेल आपके सामने ऑलरेडी आ जाए क्योंकि आपने पहले ही भर दिया है। उसके बाद जो ओटीपी आपने जनरेट किया था वो ओटीपी यहाँ पर क्या सर, ओटीपी जो जनरेट किया था आपने ओटीपी वो यहाँ पर फिल करना है। लिखा हुआ है यहाँ पर, पढ़ सकते हैं, enter the received OTP on your registered mobile number and email ID. जो आपकी ईमेल आईडी है जो रजिस्टर्ड है, जो मोबाइल नंबर है जो रजिस्टर्ड है, यानी दोनों पर आपका ओटीपी आया होगा, वो ओटीपी यहाँ पर इस जगह आपको फिल करना है। क्या करना है, यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद सर यहाँ पर इतना काम होने के बाद सर आपको अपने पासवर्ड जनरेट करने पड़ेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है set password and sign in. यहाँ पर आपको पासवर्ड जनरेट करने हैं, सॉरी यहाँ तो ओटीपी डलेगा, यहाँ पर आपको पासवर्ड जनरेट करने हैं, यानी अपने हिसाब से पासवर्ड बनाने हैं और उसको यहाँ पर रे एंटर करना है। पासवर्ड जनरेट करने के बाद यहाँ पर एंटर करना है कंफर्म पासवर्ड जो ऊपर मेंशन किया है वही यहाँ पर आप मेंशन करेंगे। उसके बाद क्या कर देंगे सर, उसके बाद क्या कर देंगे सर, यहाँ पर आप साइन इन कर देंगे। क्या कर देंगे, साइन इन कर देंगे। और अगर आपके पास ओटीपी नहीं पहुंचा है तो थोड़ा सा वेट कीजिएगा, थोड़ा सा वेट कीजिएगा क्योंकि सारा कुछ ऑनलाइन है तो ओटीपी आने में टाइम लग सकता है, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। और अपनी अगर मोबाइल नंबर पर वेट ओटीपी नहीं आता है तो अपनी मेल आईडी को अच्छे से चेक कीजिएगा, वहां पर आपको ओटीपी मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो थोड़ा सा वेट करने के बाद प्रोसेस को फिर से कीजिएगा, 100% आपको ओटीपी मिल जाएगा। चलिएगा, और अगर फिर भी नहीं मिलता है तो अपने मोबाइल में रिचार्ज करवा लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आपने रिचार्ज नहीं करवाया उसीलिए आपका ओटीपी जनरेट नहीं हो पाया होगा। चलेगा, जैसे ही आप यहाँ तक काम कर लेते हैं उसके बाद एक नया पेज ओपन हो जाता है आपके पास, होम पेज आफ्टर लॉगिन। जैसे ही आप लॉगिन कर लेते हैं उसके बाद एक होम पेज आपके सामने ओपन होता है। इस होम पेज में आपको अपनी बेसिक डिटेल्स जाननी, डालनी पड़ेगी। देखिएगा यहाँ पर एक और जानकारी मैं आपको दे देता हूं कि जो फॉर्म आपके सामने आएगा, कि नया होम पेज आपके सामने आएगा, उसमें इधर की साइड पे आप देखिएगा मैंने गोला बनाया, इधर की साइड पर आपका एनएचएम, आपका नाम यहाँ पर मेंशन होगा और आपका फोटो यहाँ पर दिखाएगा, आपका नाम और आपका फोटो यहाँ पर दिखाएगा। अगर ऐसा नहीं मिलता है आपको तो थोड़ा एक बार चेकआउट कीजिएगा, मिलेगा यहाँ पर आपका फोटो और आपका नाम यहाँ पर मिलेगा, क्योंकि डिटेल्स आपने सबमिट कर दिया है। चलेगा, आगे अपन बात करें तो बेसिक डिटेल्स के अंदर सर क्या डालनी है, चलेगा चलेगा। इस बेसिक डिटेल में आपको CHO भर्ती 2020 2020 के अंतर्गत नियुक्ति हेतु जिला आवंटन के लिए विकल्प पत्र ये है। इसके अंदर सबसे पहले जो ऑप्शन दिया हुआ है, लिखा हुआ है इधर कॉलम भी बनाया हुआ है, basic information are displayed here. यहां पर ऑलरेडी आपकी डिटेल्स आ जाएगी, ऑलरेडी आपकी सारी डिटेल्स यहां पर आएगी, आपको भरने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारी डिटेल्स यहां पर आ जाएगी। एक बार इस डिटेल को चेकआउट कर लीजिएगा। अगर डिटेल्स नहीं आती हैं तो आप भर भी सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। अगर नहीं आती हैं तो आप भर भी सकते हैं, लेकिन जहां तक पॉसिबल है हंड्रेड परसेंट यहां पर आपकी डिटेल, सारी डिटेल्स यहां पर आपके सामने आ जाएगी। ठीक है, सारी डिटेल्स आपके सामने यहां पर आ जाएगी। अगर नहीं आती तो आप भर सकते हैं, ऐसा कोई इश्यू नहीं है कि नहीं आई तो खाली छोड़ देंगे, नहीं, भर सकते हैं। और अगर आ गई तो अच्छी बात है। उसके बाद यहां पर आपका होम डिस्ट्रिक्ट भी यहां पर दिया जाएगा। अगर नहीं दिया हुआ है, खाली छोड़ रखा है, तो आप वहां पर भी फिलअप कर सकते हैं, वहां पर भी आप भर सकते हैं। तो ये सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी, ये सारी जानकारी आपके सामने ऑटोमेटिकली आ जाएगी। नहीं आती है तो आप फिल कर सकते हैं। चलेगा, आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के साथ ही देखिएगा आपकी होम डिस्ट्रिक्ट आने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहां पर दिया हुआ है, पढ़िएगा। नेक्स्ट ऑप्शन यहां पर सीधा सा दिया हुआ है, होम डिस्ट्रिक्ट के बाद यहां पर लिखा हुआ है अभ्यर्थी का गृह जिला यहां पर मेंशन होगा, नहीं है तो आप मेंशन कर दीजिएगा, आप भर दीजिएगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें तो यहां पर लिखा हुआ है दिव्यांग विधवा या परित्यक्ता या फिर भूतपूर्व सैनिक, अगर इनमें से किसी भी कैटेगरी पर आप हैं तो यहां पर एस और नो का या दो ऑप्शन मिलेगा, एस और नो का आपको ऑप्शन मिलेगा, या ऑलरेडी आपने पहले इसकी डिटेल्स भरी हुई है तो वहां पर एस और नो मेंशन होगा, नहीं है तो फिर ऑप्शन आपको मिलेगा एस और नो का, तो एस और नो पर आपको क्या कर देना है, यहां पर क्लिक कर देना है। ठीक है, यहां तक की डिटेल्स आपको सबको सही से भरनी है। अब जो डिटेल्स बता रहा हूं उसको ध्यान रखना है, क्योंकि अब जो डिटेल्स बता रहा हूं वही आपके लिए जरूरी है। अभी तक की डिटेल्स सबको आसानी से समझ में आ गई होगी।
लेकिन अब जो डिटेल्स बता रहा हूं वो आपको समझनी पड़ेगी। देखिएगा तीन, दो से तीन प्रोसेस यहां पर होगी, दो से तीन अलग अलग ऑप्शन यहां पर देखने को आपको मिलेंगे। यहां पर नेक्स्ट ऑप्शन आपका है वैवाहिक स्थिति। वैवाहिक स्थिति यानी कि मैरिटल स्टेट के बारे में यहां पर पूछा गया है कि जो भी कैंडिडेट हैं वो मैरिड हैं या अनमैरिड हैं। अगर अनमैरिड है तो ठीक है और मैरिड है तो फिर क्या ठीक है क्या ठीक नहीं है वो अपन देखते हैं। ठीक है, तो देखिएगा यहां पर कैंडिडेट है, अगर दो ऑप्शन यहां पर मिलेंगे मैरिड और अनमैरिड का, मैरिड और अनमैरिड का यानी विवाहित और अविवाहित का ऑप्शन यहां पर मिलेगा। अगर आप मैरिड हैं तो मैरिड पर आप क्लिक कर देते हैं, विवाहित पर आप क्लिक कर देते हैं और नीचे फिर एक ऑप्शन आपके सामने दिखेगा। अगर आप मैरिड हैं तो नीचे मेंशन किया हुआ है कि अगर आप विवाहित हैं तो क्या आपका पति या पत्नी राजस्थान सरकार में कार्यरत हैं, ये ऑप्शन आपसे मांगा जाएगा। चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, दोनों के लिए ये ऑप्शन मांगा जाएगा अगर आप मैरिड है तो। मैरिड है, जैसे आप मैरिड पर क्लिक करेंगे, विवाहित पर क्लिक करेंगे, वैसे ये ऑप्शन आपको मांग लिया जाएगा कि अगर आप मैरिड हैं, ठीक है आपने भर दिया है, लेकिन अगर आप मैरिड हैं तो आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ क्या राजस्थान सरकार में कहीं जॉब करती हैं या जॉब करता है, यहां पर एस और नो का ऑप्शन आपको डालना है। अगर नो है, देखिएगा यहां पर मैं केस फर्स्ट मान लेता हूं इसको कि आपने विवाहित हैं, आप मैरिड हैं और आपका हस्बैंड या वाइफ कहीं पर भी राजस्थान गवर्नमेंट में कहीं पर भी जॉब नहीं करता है, मैंने नो ऑप्शन यहां पर क्लिक किया है। ठीक है, मान के चलेगा केस फर्स्ट आप यहां पर समझ लीजिएगा कि ऐसी केस है कि CHO जो CHO है वो मैरिड है लेकिन उसका हस्बैंड या वाइफ कहीं पर गवर्नमेंट जॉब नहीं करता है, तो मैंने नो कर दिया और नो करने के बाद आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी खत्म हो जाती है। अब बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी आपके सामने आ जाती है मेरिट क्रम के आधार पर या मेरिट क्रम प्राथमिकता पर जिले 34 का नाम यहां पर आपके सामने होगा और 34 के 34 ही आपको यहां पर भरनी होंगे, यानी प्रायोरिटी सेट करनी होगी। सबसे पहले किस डिस्ट्रिक्ट में आप अपना ज्वाइनिंग, अपना पोस्टिंग लेना चाहते हैं, वो यहां पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं, यहां पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो एक लिस्ट आपके सामने ओपन होगी और लिस्ट ओपन होने के बाद उसमें जो भी जिला आपको चाहिए सबसे पहली प्रायोरिटी में उस जिले को आपको क्या करना है, सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने पर यहां पर ऑप्शन और हो रखा होगा, नीला हो जाएगा, उसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो आपका डिस्ट्रिक्ट कहां आ जाएगा सर, नीचे आ जाएगा। आपका डिस्ट्रिक्ट जो भी आपने सेलेक्ट किया है फर्स्ट नंबर डल के यहां पर डिस्ट्रिक्ट का नाम आ जाएगा और यहां पर ऑप्शन आ जाएगा डिलीट का। यहां पर ऑप्शन किसका आ जाएगा सर, डिलीट का ऑप्शन यहां पर आ जाएगा। तो फर्स्ट प्रायोरिटी में पहला डिस्ट्रिक्ट आपने भर दिया। इसी तरीके से दूसरा डिस्ट्रिक्ट आप यहां पर भरेंगे, इसी की तरीके से तीसरा डिस्ट्रिक्ट आप भरेंगे, इसी तरीके से चौथा डिस्ट्रिक्ट आप भरेंगे, यानी इसी तरीके से आपको पूरे चौंतीस के चौंतीस, thirty four district, thirty four.
डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर भरने होंगे, पूरे चौंतीस के चौंतीस जिले आपको यहाँ पर भरने होंगे। लेकिन ध्यान रहे आपकी प्रायोरिटी देखनी है, सबसे पहले नंबर पे आपको क्या चाहिए वो भरना है, उसके बाद अगर वो नहीं मिला तो सेकंड नंबर पे आपको क्या चाहिए वो भरना है, अगर वो नहीं मिला तो थर्ड नंबर पे आपको क्या चाहिए वो भरना है। इसी तरीके से प्रायोरिटी सेट करते हुए, प्राथमिकता देते हुए आपको सारे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर भरने होंगे। और जैसे जैसे आप ऊपर से सेलेक्ट करते जाएंगे वैसे वैसे लिस्ट यहाँ पर बनती चली जाएगी। यहाँ पर लिस्ट आपकी बनती चली जाएगी तो उसको भी चेक कर लीजिएगा। और अगर आपको लगता है कि नहीं हमसे गलती से गलत भर गया है तो इधर पीछे आपको डिलीट ऑप्शन होगा, उसको डिलीट करके दोबारा से सही भर दीजिएगा। अब यहाँ पर आपने पूरे चौंतीस के चौंतीस जिले भर दिए हैं। उसके बाद कुछ नहीं करना है, नीचे सबमिट का ऑप्शन है, एक बार चेक करके सबमिट कर देना है, एक बार चेक करके सबमिट कर देना है। और जैसे ही सबमिट पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने आगे एक पेज ओपन होगा, जो कि अभी मैं थोड़ी देर बाद बताऊंगा। अभी दूसरा केस अपन मानते हैं, पहला केस कंप्लीट है। पहले केस के अंदर क्या था सर? पहले केस के अंदर यह था सर कि जो CHO अभी यहां पर फॉर्म भर रहा था वो CHO अभी मैरिड था और उसका हस्बैंड या उसकी वाइफ, उसका हस्बैंड और उसकी वाइफ गवर्नमेंट जॉब नहीं करती हैं कहीं पर भी, तो उसके रिगार्डेड ये प्रोसेस रहेगी। लेकिन आगे बढ़ते अपन सेकंड केस के अंदर। सेकंड केस ऐसा आपको मिलता है कि सर जो CHO, जो कैंडिडेट यहां पर फॉर्म भर रहा है यानी चॉइस भर रहा है, वो अभी यहां पर अनमेरिड है। क्या है सर? अनमेरिड हैं, अविवाहित हैं। सर अविवाहित हैं तो उसका वाइफ और हस्बैंड तो होगा ही नहीं है, तो सर नीचे वाला ऑप्शन कहां आ जाएगा सर? नो आ जाएगा, क्योंकि सर इसके अंदर लिखा हुआ है अगर आप विवाहित हैं तो, लेकिन आपने ऊपर ही भर दिया है अविवाहित, तो I think ये ऑप्शन आपके सामने नहीं दिखेगा, और अगर दिखे तो फिर आपको नो कर देना है सीधा सा, ठीक है। उसके बाद नीचे की प्रोसेस आपकी आ जाएगी सर डिस्ट्रिक्ट प्रायोरिटी की। प्राथमिकता के आधार पर आपको अपने जिले भरने हैं, पूरे चौंतीस के चौंतीस जिले। फर्स्ट प्रायोरिटी में यहां पर जैसे ही क्लिक आप करेंगे आपके सामने सारे चौंतीस के चौंतीस जिले यहां पर ओपन हो जाएंगे, खुल जाएंगे। उसके आधार पर पहला चॉइस आपको भरना है जो आप पाना चाहते हैं। फर्स्ट यहां पर आ जाएगा, डिस्ट्रिक्ट नाम यहां पर आ जाएगा और यहां पर डिलीट का ऑप्शन है आ जाएगा। वैसे फिर सेकंड इसी तरीके से आगे मेंशन होगा, थर्ड फिर आगे इसी तरीके से मेंशन होगा, यानी पूरे चौंतीस के चौंतीस डिस्ट्रिक्ट, पूरे चौंतीस के चौंतीस जिले यहां पर आपके सामने मेंशन हो जाएंगे।
फिर बोल रहा हूं, अगर आप यहां पर देखते हैं कि आपने गलत भर दिया है, गलती से गलत भरने में आ गए हैं कोई डिस्ट्रिक्ट, तो वहां से आप पीछे ऑप्शन दिया होगा, आपको पीछे आपको ऑप्शन दिया होगा, वहां से आप उसको डिलीट कर सकते हैं, वहां से आप उसको डिलीट कर सकते हैं। यहां पर ऑप्शन मिलेगा आपको डिलीट करने का, डिलीट कर सकते हैं, डिलीट करके दोबारा से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ध्यान रहे, सबमिट करने के पहले सब कुछ करना है, सबमिट करने के बाद कुछ नहीं कर सकते क्योंकि आपका प्रोफाइल लॉक हो जाएगा, उसके बाद ये वापस से एडिटिंग लायक नहीं रहेगा। उम्मीद है सेकंड केस आपको समझ में आएगा होगा। सर सेकंड केस में यह था कि CHO था, अनमेरिड था, अविवाहित था, ऐसी कंडीशन में ये ऐसा होगा। लेकिन अगली बात अपन करते हैं, नेक्स्ट थर्ड केस आपके सामने आता है। अब जो कैंडिडेट हैं वो वापस से मैरिड हैं और उसका हस्बैंड या उसकी वाइफ अभी गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, राजस्थान गवर्नमेंट के अंदर, राजस्थान सरकार के अंदर वो कहीं जॉब करती हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप ऑप्शन क्या टिक करेंगे सर? यस, यहां पर हाँ का ऑप्शन लिखेगा, ऊपर लाइन लिखी हुई है कि अगर आप विवाहित हैं तो आपका पति या आपकी पत्नी राजस्थान सरकार में कार्यरत हैं, तो यहां पर क्या कर देंगे सर? हाँ। अब जैसे ही आप हाँ करते हैं, यहां पर तीन ऑप्शन आपके सामने खुलेंगे, पहला, दूसरा और तीसरा, तीन ऑप्शन आपके सामने खुलेंगे। तीनों ऑप्शन में पहला जो ऑप्शन है यहां पर डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है कि आपका हस्बैंड या वाइफ किस डिस्ट्रिक्ट में अभी कार्य कर रहा है, कहां पर काम करता है। यहां पर लिस्ट ओपन होगी और उस लिस्ट के अकॉर्डिंग आपको डिस्ट्रिक्ट फिल कर देना है कि आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ कहां पर अभी जॉब करती है राजस्थान के अंदर। उसके बाद यहां पर आप डिपार्टमेंट लिखेंगे, किस डिपार्टमेंट से हैं, क्या वो भी मेडिकल डिपार्टमेंट से हैं, क्या वो भी एजुके क्या वो एजुकेशनल डिपार्टमेंट में है या फिर कोई अदर डिपार्टमेंट में है, वो डिपार्टमेंट का नाम यहां पर लिखेंगे और उसकी एम्प्लॉय आईडी यहां पर लिखेंगे। सर ये डिटेल्स क्यों मांगी जा रही है? तो ये डिटेल्स आपकी खुशखबरी के लिए मांगी जा रही है, आपके लिए ही मांगी जा रही है। क्यों मांगी जा रही है कि अगर आपका हस्बैंड और अगर आपकी वाइफ जिस जिले में है, अगर वही डिटेल्स आप यहां पर सबमिट करेंगे तो चांसेस ये बन जाते हैं कि 90% आपको डिस्ट्रिक्ट वही अलॉट होगा जहां पर आपकी हस्बैंड, आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ जॉब करती है, ताकि बिल्कुल भी आपकी फैमिली को डिस्टर्बेंस ना हो ना हो इसीलिए ये चॉइस भरवाई जा रही है, क्योंकि इससे पहले जो आपको अलॉटमेंट किया गया था तो उसके अंदर काफी सारी प्रॉब्लम आई थी और काफी सारी प्रॉब्लम के थ्रू एप्लीकेशन गई थी एनएचएम के अंदर, इसीलिए ये ऑप्शन आपके सामने आया है और इसीलिए ये चॉइस आपसे भरवाई जा रही है। तो ये डिटेल सही से भरना है, यानी जो CHO मैरिड है और अगर उसका हस्बैंड या वाइफ गवर्नमेंट सर, राजस्थान सरकार में यानी गवर्नमेंट जॉब करती हैं या करता है तो उसके अकॉर्डिंग ये डिटेल्स आपसे मांगी जाएगी। और अगर यहाँ पर नो कर देते हैं तो आपको ये डिटेल्स नहीं मांगी जाएगी। लेकिन अगर जिसके पास ऐसा ऑप्शन है जिसका ये सारी कैटेगरी फुलफिल हो रही है कि उसका हस्बैंड या वाइफ जॉब करता है तो ये डिटेल सही से भरेंगे, क्योंकि आपको चांसेस बन जाता है कि आपकी भी अलॉटमेंट वहीं पर होगा जहां पर आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ का अलॉटमेंट है, यानी वो जॉब करता है या करती है। उसके बाद वही ऑप्शन यहाँ पर सर नीचे लिखा हुआ है, सर नीचे वही बात है, सर डिस्ट्रिक्ट भरनी है। मेरिट क्रम में आपको प्राथमिकता के आधार पर पूरे चौंतीस के चौंतीस के चौंतीस जिले के आप करने हैं यहाँ पर सर सेलेक्ट करने हैं और सेलेक्ट करके सबमिट कर देना है। देखिएगा जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे वही सारी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी पूरे चौंतीस के चौंतीस डिस्ट्रिक्ट के, पूरे चौंतीस जिले आपके सामने आ जाएंगे। और जिलों को आपको क्या करना है सर, प्रायोरिटी बेस पे पहला चॉइस भरना है कि सर आपको सबसे पहले ज्वाइनिंग कहां पर लेनी है। यहां पर नंबर आएगा आपका, सीरियल नंबर होगा, यहां पर आपकी डिस्ट्रिक्ट शो होगी और इधर एक्शन में आपको डिलीट ऑप्शन देखने को मिलेगा। ठीक है, तो डिलीट ऑप्शन आपको यहां पर देखने को मिलेगा। तो सही तरीके से आपको यहां पर भरनी है फर्स्ट सेकंड थर्ड, इस तरीके से पूरे चौंतीस के चौंतीस डिस्ट्रिक्ट आपको फिल करने हैं अपनी प्रायोरिटी के आधार पर कि अगर पहला नहीं मिला तो हमें दूसरा चाहिए तो दूसरा कौन सा प्रायोरिटी देनी है, अगर दूसरा भी नहीं मिला है तो तीसरा कौन सा चाहिए उसकी प्रायोरिटी देनी है। इस तरीके से प्रायोरिटी यानी प्राथमिकता देते हुए आपको सारे डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर भरने हैं। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट के नाम आ जाएंगे, यहाँ पर उसके सीरियल नंबर आ जाएंगे और यहाँ पर एक्शन बटन आ जाएगा जिसमें डिलीट लिखा होगा। अगर गलती से कोई डिस्ट्रिक्ट गलत भर जाता है तो उसको डिलीट करके दोबारा से आप भर सकते हैं। उम्मीद है यहां तक आप बिल्कुल सही करेंगे। अगर यहां तक कोई क्यूरीज आपको रह जाती हैं, कोई भी डाउट आपको रह जाता है इस प्रोसेस के लिए, यहां तक की प्रोसेस के लिए कोई भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट कर सकते हैं या मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी मैंने नीचे मेंशन कर रखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अगर कोई भी डाउट कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में रहता है तो। देखिएगा आगे बढ़ते हैं। देखिएगा इस तरीके से आपको लिस्ट खुलेगी आपके पूरे डिस्ट्रिक्ट की, यहां से आपको सेलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे तो इस तरीके से ऑप्शन आता है और सारे डिस्ट्रिक्ट यहां पर अलॉट हो जाते हैं, सॉरी सारे डिस्ट्रिक्ट यहां पर लिस्ट बन जाते हैं। और लिस्ट के बाद आपको क्या करना है सर, फाइनली सेलेक्ट पर क्लिक करना है, फाइनली सॉरी सबमिट पर क्लिक करना है। क्या करना है सर, फाइनली आपको सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करते हैं, मैंने कहा था अभी बाद में बताऊंगा सबमिट करने पर क्या ऑप्शन आपके सामने खुलेगा। तो सबमिट करने के बाद ऊपर स्क्रीन में से एक नोटिफिकेशन आपके सामने आएगा, ऊपर स्क्रीन में से एक नोटिफिकेशन आपके सामने आएगा इस तरीके का, जहां पर ओके बटन यहां पर होगा, उस ओके पर आपको क्या कर देना है सर, क्लिक कर देना है। उस ओके को क्या कर देना है सर, ओके कर देना है। और जैसे ही ओके करते हैं आपकी डिटेल सबमिट हो जाती है। और डिटेल सबमिट होने के बाद देख सकते हैं इस तरीके से लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। डिटेल सबमिट होने के बाद आपका काम हो जाता है और फाइनली आप उस पेज को प्रिंट आउट ले सकते हैं। फाइनली उस पेज का प्रिंट आउट आप ले सकते हैं, सारे डिटेल्स आपको समझ में आ गई होगी। और प्रिंट आउट लेने के बाद उसको अपने पास रखिएगा और वेट कीजिएगा एक से दो दिन, तीन दिन आपकी अलॉटमेंट लिस्ट आ जाएगी। अलॉटमेंट लिस्ट आने के बाद आपको इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा कि सर आपको ज्वाइनिंग कहाँ करना है। सर हमें सबको पता होगा ज्वाइनिंग कहाँ पर करना है, बिल्कुल ज्वाइनिंग वहीं पर करना है जो आप सोच रहे हैं वहीं पर ज्वाइनिंग करना है। जैसे ही आपका अलॉटमेंट आ जाएगा डिस्ट्रिक्ट के सीएमएचओ के ऑफिस के अंदर जाकर, यानी सीएमएचओ ऑफिस पर जाकर वहां पर आपको ज्वाइनिंग करनी होगी। वहां से आगे आपको हायर किया जाएगा कि आगे आपको किस हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर अप, अपने आप को ज्वाइन करना है, अपने आप की प्रेजेंस देनी है। यानी सीएमएचओ ऑफिस से सीएमएचओ आपकी ज्वाइनिंग करवाएगा हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर पर। आगे जो भी होगा आगे अपडेट कर दिया जाएगा। उम्मीद है सारी प्रोसेस आपको समझ में आ गई होगी किस तरीके से वेब लिंक पर आपको काम करना है, किस तरीके से वेब लिंक में आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट चॉइस भरनी है। उम्मीद है हो सकता है वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया है, लेकिन सारी डिटेल एक साथ मैंने आपको दे दी है। अगर इससे रिगार्डेड कोई भी डाउट आपका रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में मैंने इंस्टाग्राम आईडी रखी हुई है, डाली हुई है, वहां से आप मुझे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके रिगार्डेड जो भी लिंक होगा मैं डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में पेस्ट कर दूंगा, ताकि वहां से टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि टेलीग्राम पर सारी अपडेट्स मैं आपको देता रहता हूं। और इसी तरीके से अपडेट अगर पाना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरीके से कंप्लीट जानकारी मैं आपको देता रहता हूं। बाकी आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। फिर भी कोई क्वेरीज रही हो तो उसके लिए आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी सारी क्वेरीज है बिल्कुल सोल्व कर दी जाएगी। बाकी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ जल्द ही। जब तक के लिए wish you all the best, thank you very much for joining this video. ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना है ताकि सभी तक ये इंफॉर्मेशन पहुंच जाए, सभी तक ये सारी जानकारी पहुंच जाए। Thank you very much.